जालोर में कॉंग्रेस की चुनावी जंसबा राहुल गांधी ने जंसबा को संबोधित किया सभास्तल पर आए लोगों का धन्यवाद किया और पिये मोधी पर एक बाफिर से बरस्ते नजर आए राहुल गांधी और कहा कि पिये मोधी बड़े बड़े वादे करते हैं पिये मोधी ने 15 लाक रुपे देने का जूटा वादा किया मोधी सरकार ने 5 सालों में केवल बड़े बड़े वादे किये हैं 15 लाक के लिए सभी ने बैंकों में खाते तक खुलवाए लेकिन किसी को 15 लाक रुपे नहीं मिल पाए और 37 दुरान उनके साथ अशो गहलोत डिप्टी सियम सचिन पाइलेट भी मंच पर मौझूद नजर आए जालोर में कॉंग्रेस की चुनावी जनसभा और यहाँ पर कॉंग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी जनसभा को संबोधित करते समय एक बाद फिर से पियम मोधी पर जमकर बरसे राहुल गांधी ने जनता को संबोधित करते वे कहा कि पियम मोधी बड़े बड़े वादे करते हैं पांच साल में विकास के नाम पर कुछ नहीं किया और साथी राहूल गांधी ने कहा कि मोदी ने पूरी देश की जनता से खाते तो खुलवा लिये लेकिन उन बैंक खातों में 15 लाख रुपे नहीं डलवाए जालोर में कॉंग्रेस की चुनावी जनसभा मारवाड की राजनिती को साधने के लिए कॉंग्रेस के अध्यक्ष राहूल गांधी इन दिनो मारवाड में जनसभाएं कर रहे हैं और इसी के तहत जालोर में कॉंग्रेस की चुनावी जन्सबा हुई और कॉंग्रेस के अध्यक्ष राहूल गांधी एक बाफिर से जनता को संबोधित करते हुए पियम मोधी पर जमकरबर से राहूल गांधी ने सभास्तल पर आये लोगों का धन्यवाद भी दिया और साथ ही पियम मोधी पर राहूल बरस्त वे बोले के पियम ने देश की जनता से जूटे वा देखिए और साथ ही वहां मौझूद रहे राहूल गांधी के साथ सेम अशोगहलोत ने भी जनता को संबोधित किया और कहा कि किसानों को हमने मुआवजा दिया जालोर की जनता को पीने का पानी मिलेगा अशो गहलोत ने यहाँ एक बड़ी सोगात देने की बात की जालोर की जनता को अशोगहलोथ ने जनता को संबोधित करते वे कहा कि राहुल जी देश की जनता की मन की बात नहीं करते हैं P.M. Modi की तरह और साथी कहा हम समस्याओं के समधान का भरोसा दिलाते हैं जालोर की जनता को पीने के पानी की सोगात देने का भरोसा दिलवाया और साथ ही ये भी कहा कि किसी के बहकावे में नहीं आएं। कॉंग्रेस के उमिद्वार रतन देवासी के समर्थन में जनता को संबोधित करते वे वोट की अपील की। सियम अशो गहलोत ने सभा को सम्बोधित किया और साथ ही जनता की तरफ से कहा कि जनता ने अब कॉंग्रेस को जिताने का मन बना लिया है। और सम्बोधित करते वे जालोर की जनता को पीने की पानी की सोगात देने की घोशना भी की। पीमोधि पर तंज कस्तेवे अशो गहलोत ने कहा कि हम पीमोधि की तरह मन की बात नहीं करेंगे बलकी जनता के लिए विकास करेंगे समस्याओं का समधान करेंगे। करेंगे जनता करेंगे जनता करेंगे।